नमस्कार UFT News 24 में आपके साथ मैं हो सिम्रन कौर दरसल मामला नरकटिया गंज अनुमंडल अंतरगत साथी थाना शेतर के धर्मपुर गाउं में विगत साथ मैं को दो पक्षों में हुई मारपीट में घायल रीना देवी पती राम बचन गोड ने इंसाफ के लिए बरिये पदादिकारी को आविदन देकर निर्दोश को साज कई लोग खायल हुए थे जिसका चनपटिया अस्पताल में इलाज कराए गया फिर पुलिस ने दोनों तरफ से प्रांटमी की दज कर इस मामले में मेरे भतीजे प्रमोद कुमार को नाम जत कर दिया जो घटना के दिन घर पर उपस्थित नहीं था जो की बगहा बैंक में कारेरत था इसकी पुष्टी ब्रांच मैनेजर शेराम कुमार ने की है घटना के दिन यानि 7 मई 2021 को प्रमोद कुमार हमारे शाखा में उपस्थित था ऐसा बैंक मैनेजर ने बताया है अगले दिन यानि 8 मई को अपने घर के लिए चला गया ब्रांच मैनेजर का बैयान और उस दिन का CCTV फुटेज के अधार से यह साबित होता है कि घटना के दिन प्रमोद कुमार घर पर नहीं था फिर भी साजिश के तहत प्रमोद कुमार को फसाया गया और अन्तो गत्वा जेल फेज दिया गया पेडित महिला का कहना है कि बिना जाज किये जेल फेज हुँ है स्चेंओ पला कि जेखें जाज करों क्ता जाज में छाग्रा केसाँ जाज करने जाज देलाख हुआ प्रमूठ देले युजफा नरखधिया वा नाज़ देले वानिसा पस अपना high वाल्गे अपने नर्कडिया टेले अपने इस्पी साहब करने अच्छा अच्छा उठी मिन आयूसाद के जलेबानि इस तब आई बावाविसा देले गनि सब्सक्क्राइबब एक अमित कुमार बैंडवाल की रिपोर्ट